सूरज ढलने को है, लाल रोशनी आपके कैमरे पर चमक रही है और ढेर सारे आपको जहाज़ नज़र आ रहे हैं। अभी नहीं समझ में आ रहा है तो कैमरा थोड़ा घूमेगा तो और क्लियर समझ में आएगा। उसमें ढेर सारे झंडियाँ लगी हुई हैं और एक झंडा लगा होता है हिंदुस्तान का, हमारे भारत देश का झंडा, इंडिया का झंडा। और इस तरीके से ये पूरा इधर पूरे इलाके में बहुत सारे छोटे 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 जहाज़ खड़े हैं जो फिशिंग, मछली पकड़ने का काम करते हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम नज़ीर भाई है।
हम कहाँ पे खड़े हैं जरा दर्शकों को बताइए।
हम लोग अभी सलाया जेटी पे खड़े हैं।
सलाया जेटी, ये Dwarka ज़िले का सलाया जेटी है। यहाँ से थोड़ी दूर पे ओखा बंदरगाह पड़ता है। सलाया बंदरगाह, आप सोच रहे होंगे ये भला कैसा बंदरगाह है, यहाँ तो समंदर नहीं है। तो ये एक तरीके से दरिया के अंदर आने का रास्ता है। इसको क्या बोलते हैं आप लोग?
इसको खाड़ी बोलते हैं। इधर से पाँच किलोमीटर आगे से ओपन समंदर हो जाता है।
खाड़ी बोलते हैं। यहाँ से पाँच किलोमीटर आगे से ओपन समंदर होता है। तो ये जो सलाया इलाका है, यहाँ पे ज़्यादातर लोग मछली पकड़ने का काम करते हैं।
हाँ, फिर सिक्सटी परसेंट मछली पे चलता है, सिक्सटी फाइव परसेंट मछली पे चलता है, बाकी जो पच्चीस परसेंट जो कार्गो बोट है उसमें है।
सिक्सटी परसेंट। कार्गो बोट भी होती है आप लोगों के पास?
हाँ, ये जो बड़ी बड़ी पड़ी है ना वो कार्गो बोट है।
वो कार्गो बोट है, कहाँ सामान ले जाते हैं?
जी। ये यहाँ से दुबई लेके जाते, ओमान लेके जाते, सऊदी लेके जाते, सोमालिया लेके जाते, सब जगह पे लेके जाते।
अगर हम नक्शे पे देखेंगे तो Dwarka के अगर उस तरफ सीधे देखेंगे तो ओमान दिखेगा, अगर नज़र पड़े तो दाएं साइड में कराची है,
ओमान दिखेगा। नहीं, नज़र पड़ने से चाहिए होगा।
मतलब नज़र नहीं पड़ेगी उतनी दूर तक, लेकिन वो काफ़ी दूर दाएं साइड में कराची है और बाएं साइड में बढ़ते चलेंगे तो मुंबई और मुंबई आ जाएगा।
हाँ हाँ, काफ़ी दूर है, काफ़ी दूर है। बात है, वो मुंबई आ जाएगा। हाँ
तो आप लोग जो है मछली पकड़ने का काम करते हैं, आप नज़ीर नज़ीर भाई, आप लोग जो है कैसे, मतलब कैसा होता है कारोबार मछली का और क्या पूरा प्रोसेस होता है, थोड़ा उसको बारे में।
जी जी। मछली के पकड़ने के लिए जो बड़ा ये ये बोट जाता है।
ये
हाँ, ये पूरा सब बोट मछली पकड़ने के लिए जो यहाँ से जाएगा तो दस से बारह पंद्रह दिन तक वो वापसी होता है बोट का।
अच्छा,
और ये बोट इसको बारह हज़ार से बारह सौ लीटर डीजल चाहिए।
बारह हजार से बारह बारह सौ लीटर।
बारह बारह सौ बारह सौ लीटर डीजल चाहिए। और <clears throat> मेंटेनेंस पूरा ये आठ आठ दस दिन में एक लाख पचास हज़ार तक इसका मेंटेनेंस होता है। आदमी होता है दस ओपन में दरिया में जाएगी, वो आठ दस दिन वो ट्रोलिंग करके फिर आएगी।
जब ये दरिया में, ओपन दरिया में जाए, ठीक है,
उसमें मछली मिलेगा तो ठीक है, नहीं तो पचास हज़ार उल्टा भी, लाख का मछली मिलेगा तो पचास हज़ार माइनस में चलना पड़ता है।
माइनस में।
हाँ, अभी तीन तीन चार साल से सब बोट में बहुत मंदी आ गया है, इसकी वजह से बहुत माइनस में जा रहा है।
जरा ये ये आपकी जो बोट है, पहले तो आप हमें ये बताइए कि ये बोट किसकी होती है?
ये लकड़े की होती है, ये बोट बनाने के लिए कम से कम साठ से सत्तर लाख रुपया चाहिए एक बोट के लिए।
एक बोट बनाने साठ से सत्तर लाख रुपए।
साठ से सत्तर लाख रुपया बोट के लिए चाहिए।
अच्छा, ये छोटी वाली बोट, वो बड़ी वाली फिर
ये लकड़ी बन लकड़ी की बोट, ये छोटी वाली। वो बड़ी वाली का तो मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है, लेकिन सात से दस करोड़ के अंदर आती है।
सात से दस करोड़।
दस करोड़।
तो साठ सत्तर लाख एक आदमी लगाएगा तो ये बोट तो ये किसी एक आदमी की होती है, किसी कंपनी की होती है, या सब लोग मिल के बनाते
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। मान लो कि मेरी भी बोट है, ये भाई है, उसकी भी बोट है, इसकी भी बोट है, सबकी हमारी एक एक बोट है। किसी के पास दस भी है, ऐसा नहीं एक आदमी के पास दस बोट भी है, एक के पास एक भी है, और कोई दो आदमी एक बोट में पार्टनर भी चलते हैं।
हैं? अच्छा,
ऐसा करके बिजनेस शुरू करते हैं।
तो आप बता रहे थे कि एक बोट जाती है तो साढ़े दस, साढ़े एक, डेढ़ लाख रुपए का, डेढ़ लाख का खर्चा आता है, बारह सौ डीजल लगता है।
ए, एक लाख पचास हज़ार, बारह सौ डेढ़।
कितने आदमी जाते हैं?
इसमें सात से आठ आदमी जाते हैं जी।
सात से आठ आदमी। कितने दिन रहते हैं समंदर में?
समुद्र में मछली मिल गई तो आठ दिन में आ जाएंगे, नहीं मिलेगी तो पंद्रह दिन भी निकालना पड़ता है
तो अगर जैसे समंदर में ये जाल फेंका उन्होंने, आपको गए पहले ही दिन मछली मिल गई, तो आप आठ दिन रहेंगे तो मछली खराब हो जाएगी?
जी। हम्म। नहीं नहीं, उसमें आइस रहता है।
कैसे आइस कहाँ रखते हो आप आइस?
ये जो ये जो ये जो कोल्ड रूम दिख रहा है ना, उसको ice cold isolate cold room बोलते हैं।
हम्म। अच्छा
उसके अंदर है ना आइस लेके जाएगी इधर से बोट। अगर एक महीना भी रखेंगे मछली फिर भी फ्रेश ही निकलेगी।
अच्छा, तो जो बाज़ार में मछली आती है जिसको सब बताते हैं ताज़ा है ताज़ा है, तो एटलीस्ट वो दस पंद्रह दिन पुरानी होती है।
हम्म। ऐसा नहीं होता है। अगर मान लो कि बोट को दस दिन हो गया, लास्ट दिन वाली मछली तो फ्रेश हो गया, ताज़ा बोल बोल सकते हैं, और दस दिन पहले आज आ गई वो उसको ताज़ा नहीं बोल सकते।
हाँ, तो ये केबल जरा ये बताइए कैसे चलती है ये बोट? इंजन
इसके अंदर इंजन है, इसको वींच बोलते हैं।
ठीक है,
वींच मतलब आदमी के आदमी इतनी ताकत नहीं कर सकता है कि जाली को ऊपर उठा ले, इसलिए ये इंजन में जॉइंट होता है और इंजन की वजह से ये जाली को ऊपर उठाता है
आप फेंकते फेंकते लोग हैं, खींचता ये,
जी। फेंकते भी लोग हैं और ये फेंकता भी ये भी है, और पीछे से जो जाली होती है ना छोटी सी, उसको आदमी फेंकेंगे।
हाँ,
ये जो ब्लू कलर की और येलो का ग्रीन कलर, हाँ, इसको आदमी फेंकेंगे।
ये जो जाली नजर आ रही है
फिर ये इसका काम बीच का लंबा जो काम है ना प्रोसीजर है वो फिर ये करेगा जी, खींचने का भी और डालने का भी।
ये करेगा खींचने का काम। अच्छा, तो कितनी मछलियां पकड़ी जाती हैं एक बार में?
हम्म। कभी मिल गई तो तीन लाख चार लाख भी मिलती है, पचास लाख भी, पचास लाख की भी मिलती है, और नहीं मिलती तो एक लाख भी, एक लाख की भी मिलती है।
ठीक है, तो जैसे आप लोग ये नाव है, आप जैसे ये बता रहे हैं दरिया का पार्ट है, यहाँ तो पानी नहीं है, वहाँ लोग दिख रहे हैं, तो कैसे चलती है नाव?
अभी पा, पा, पानी अभी जा रहा है, अभी अभी दो घंटे में ये भी पानी नहीं रहेगा इधर, दो घंटे में इधर से भी साफ निकल जाएगा पूरा।
अच्छा, निकल जाएगा।
हाँ, अभी इधर से दो किलोमीटर आगे चला जाएगा पानी।
अच्छा, तो ये पूरा आप लोग का कहाँ कहाँ तक है? आप इसको पूरा, आप इसके हेड हो,
जी मैं प्रेसिडेंट हूँ इसका।
प्रेसिडेंट हो, चुनाव होता है आप लोगों तो कितना कितना दूर दूर तक है आपका पूरा एरिया?
जी। ये यहाँ से जो बोट दिख रहा है ना, वो जी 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 उधर भी ऐसा खाली है, उधर से ही इंटर होता है, इधर भी है और उस, बाकी उस साइड में है थोड़ा बहुत।
वो जो बड़ी वाली बोट है? अच्छा अच्छा,
बाकी मेन जट्टी है जिधर हम लोग खड़े हुए। बोट कोई भी आएगा इधर आके खाली करेगा या लोड करेगा, इधर से फिर अंदर जाएगा।
मेन जो है।
उधर तो बस रखना है बोट, अगर बिजनेस लो से आठ दस दिन या पंद्रह दिन रखना है तो ही बोट उधर जाएगा, नहीं तो इधर रखेगा।
अब आपने जैसे बताया कि यहाँ से नाव गई और खर्चा हुआ, मछली पकड़ी आए, कैसा चल रहा है आप लोगों का काम धाम अब?
अभी तो वो पहले से बहुत बेकार है, क्योंकि जो पहले जो चलता था तो तीस चालीस हज़ार का भी मच्छी मिलता था, हमारे लिए इनाफ हो जाता था। लेकिन अभी क्या है कि महंगाई बहुत है, इसकी वजह से बहुत परेशान है। अभी डीजल का रेट अभी सौ ऊपर छन्नू नाइन्टी सिक्स तक हो गया है। और इसमें जो सब्सिडी बोलते हैं, जो सरकार इसको सागर खेड़ू को सब्सिडी देता है पर लीटर के ऊपर बारह रुपये, लेकिन उसमें क्या होता है कि पास होता है बोट का, जो डीजल पास, वो नाइन्टी परसेंट आदमी के पास नहीं है। मान लो कि मेरे पास बोट है लेकिन इसका पास नहीं है, तो मुझे वो साई नहीं मिल सकती है गवर्नमेंट से।
तो पास बनवा क्यों नहीं लेते लोग?
वो नहीं बनाते हैं।
क्यों?
वो 2003 के बाद वो प्रोसीजर बंद कर दिया गया, अभी नया पास इश्यू किसी का नहीं होगा।
ये सरकार की योजना चल रही है
बोलते हैं तो पेपर पे चल रही है, लेकिन कुछ मिल नहीं रहा है।
तो सरकार ने कई बार पोरबंदर में भी ऐलान किया था कि हम जो खेड़ूत, आप लोग क्या बोलते हैं उसको, जो सागर खेड़ूत, मतलब जो समंदर के किसान, जो मछली पकड़ने वाले मछुआरे हैं, उनको सागर सागर खेड़ूत कहते हैं।
सागर खेड़ू
तो क्या क्या योजनाएं, आपको क्या क्या फायदा मिलता है सरकार से?
भाई बोलने के लिए तो बहुत फ़ायदे लिखे गए हैं, लेकिन हमने आज तक कोई फ़ायदा नहीं मिला है। एक फ़ायदा है कि जो नया इंजन लेते हैं तो उसमें दो लाख का सब्सिडी मिलता है, वो भी हम लोग आज मशीन परचेस, इंजन जो परचेस करेंगे तो उसको एक साल भी लग जाएगा, दो साल भी लग जाएगा, और उसके ऊपर भी बहुत प्रोसीजर होता है पेपर के लिए, उधर उधर भटकना पड़ता है। दो लाख का खर्चा करके फिर दो लाख मिलता है, ऐसा होता है।
दो लाख का खर्चा करते हैं तो ये जहाज, एक जहाज बनने में कितना टाइम लगता है?
खर्चा करके फिर मिलता है, इसको देने का बीस हज़ार। ये जहाज तो फिर इसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितने आदमी इसके ऊपर काम करे। जो कारपेंटर रहते हैं ना, कितने कारपेंटर काम करते हैं। कोई आदमी एक साल में भी काम खलास कर लेता है, तैयार कर लेता है, कोई आदमी पाँच साल में भी करता है।
तो पाँच साल लग जाता है एक, एक, एक जहाज बनाने में।
हम्म।
तो इसकी जो लकड़ी होती है वो कुछ खास लकड़ी होती है? जैसे बड़ा मैं देख रहा था, बड़े बड़ी लकड़ियाँ थी वो।
खास होती है। हाँ, इसकी जो लकड़ी होती है वो खास भी होती है और महंगी भी होती है, क्योंकि जो बाकी लकड़ी है वो उसमें नहीं चलेगी।
अच्छा,
अगर वो उस लकड़ी से बोट बनाएंगे भी तो दो तीन महीने में तो
नॉर्मल लकड़ी से नहीं बना सकते?
इसमें इसमें हम लोग मलेशिया बोलते हैं इसको।
कौन सी लकड़ी होती है? अच्छा,
हाँ, उस लकड़ी से बनती है
तो कहाँ से आती है वो लकड़ी?
वो लकड़ी। तो अपना इधर गांधीधाम होता है ना, गांधीधाम में आती है, वो बाहर से आती है।
हाँ हाँ।
सम मलेशिया, मलेशिया लकड़ी का नाम मलेशिया।
पेड़ का नाम मछली म, मलेशिया है, लकड़ी का नाम मलेशिया है। अच्छा, तो वो जो आप अच्छा बात कर लो।
देवबा न्यूज़ वाला चालू છે, કરું ફોન।
वो मलेशिया लकड़ी अपने यहाँ पाई जाती है या फिर कहीं और से आती है?
नहीं नहीं, बाहर से आती है, दूसरे देश से आती है। और इधर गांधीधाम में जो बड़ा जहाज होता है ना, जो सीप आता है, वो सीप इधर खाली करता है, फिर इधर से वो खरीदते हैं सब लोग।
हम्म, हम्म।
बाकी जो अंदर की लकड़ी होती है, जो बाहर का पार्टी है ना, अंदर भी बहुत सारी लकड़ी होती है, वो इधर से डाकोर से उधर से खरीदते हैं।
अच्छा, तो फिर ये अभी जैसे आप बता रहे थे कि सरकार की योजनाओं का आपको उतना नहीं समझ में आ रहा है, जो महंगा डीजल मिल रहा है उसका कितना इफेक्ट पड़ता है आपके काम पे?
हम्म। बहुत मेन तो डीजल ही रहता है। मेन डीजल इसलिए रहता है, क्या है, मान लो कि हमको पाँच किलो मच्छी आएगा तो हमको सोचना पड़ेगा कि ये डीजल में ये पाँच किलो परवरेगा या नहीं परवरेगा, इसके ऊपर।
अच्छा, आइए चलते चलते थोड़ा देखते रहेंगे ना।
जी।
हाँ, फिर
तो उसके हिसाब से क्या है कि हम लोगों को फिर सोचना पड़ेगा, भाई इतनी मछली है तो इतनी मछली में पाँच किलो डीजल, पाँच लीटर डीजल नहीं परवरेगा।
हाँ,
तो फिर इसके हिसाब से बोट को रखना पड़ता है। और रखना, रखने से क्या नुकसान होता है कि जो आदमियों का सैलरी है वो तो कंटिन्यू चालू ही रहेगा, हम बोट रखेंगे या यूज़ करेंगे। उसमें क्या होता है कि एक आदमी का <clears throat> पंद्रह हज़ार से सत्रह हज़ार सैलरी रहता है पर मंथ।
अच्छा, सैलरी पे होते हैं।
जी, पर मंथ।
अच्छा,
तो पर मंथ अगर पंद्रह हज़ार सैलरी है तो उसमें डेढ़ लाख का पर मंथ सैलरी है, तो वो दो ट्रिप करेगा तो उसका एक, एक लाख तो एक लाख पचास हज़ार हो गया।
हाँ,
तो बोट रखेंगे तो भी ये सैलरी चालू है, और बोट यूज़, यूज़ करेंगे तो भी ये सैलरी चालू रहेगा, ऐसा होता है।
हाँ,
और ये दस महीना सीजन रहता है। फिर जी, फिर दो जून जुलाई जो दो महीना है ना, उसको ऑफ करते हैं, गवर्नमेंट लाइसेंस इश्यू नहीं करती है।
दस महीना। हाँ, अच्छा,
तो वो दो महीना है ना, वो मछली का कुछ प्रोसीजर है जो गवर्नमेंट का, तो उस हिसाब से फिर दो महीना इसको वेट करके रखना पड़ता है।
हाँ हाँ, अच्छा, तो अभी जैसे वो दो महीने आप नहीं जा सकते, सबको लाइसेंस बनवाना पड़ता है, कोई अपने मन से बोट बना के नहीं चला सकता।
जी। लाइसेंस होता है बोट का, ये जो नहीं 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 नहीं, अभी ये जो लाइसेंस है बोट का, जो अल तकदीर नाम लिखा है ना, अल तकदीर हुसैन, ये बोट का लाइसेंस है।
हाँ, अच्छा,
अभी इसके ऊपर है ना, हमारा मोबाइल से इसका बोट जाएगा, उस टाइम ऑनलाइन करना पड़ेगा कि ये बोट जा रहा है।
इस पे लिखा है Al Taqdeer Hussain I N D India G Z Gujarat thirty seven thirty seven मतलब Dwarka, एम एम फोर फोर nine ये नंबर।
ये इसका नाम है अल तकदीर Hussain, हाँ, जी जे थ्री सेवन, मतलब Dwarka का बोट है, थर्टी से Dwarka का है। हाँ, ये इसका नंबर है।
और ये झंडे क्यों लगा रखे हैं अलग अलग कलर के?
इसमें क्या है, मेन तो अपना देश का जो झंडा होता है, इसमें देश का होता है, जो अपना भारत का झंडा है वो भी झंडा रहता है।
मेन देश का झंडा। अच्छा,
फिर जो जिसका आस्था होता है, मान लो कि मैं मुस्लिम हूँ, ये दरगाह पे या वो दरगाह पे, तो ये एक दरगाह का भी रखते हैं।
हाँ
फिर एक ग्रुप का होता है, मान लो कि मेरे ग्रुप में तेईस ट्वेंटी थ्री बोट है, हमारा सब दोस्त की भाई की है, तो सब बोट साथ में जाएंगे, सब साथ में आएंगे, तो एक दूसरे को पहचानने में बाहर समंदर में इजी पड़ेगा कि ये बोट अपना पसंद है।
हाँ, ओ
उसमें ना झंडा भी रहेगा, लाइट भी रहेगा। ये रात को टाइम लाइट रहेगा कि ब्लू, ये वो पीछे ना लाइट, लाइट लगा हुआ है, हाँ, तो वो लाइट के ये जो बोतल लगा हुआ आप दिख रहे हैं, ये लकड़ी के ऊपर लंबी लकड़ी बोतल लगा, उसमें अंदर लाइट है।
अच्छा, लाइट कौन सी लाइट? अच्छा, हाँ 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 हाँ, तो लाइट क्या विशेष कलर की होती है?
वो विशेष कलर की होती है, पिंक होती है, येलो होती है, ग्रीन होती है, ब्लू होती है, सब कलर की होती है। मान लो कि मेरे ग्रुप की है ना, वो ऊपर पिंक रहेगी, नीचे ग्रीन रहेगा, तो मान लेने का मेरे ग्रुप की बोट है, तो दूर से पहचानने में इजी पड़ता है कि अपना बोट है या नहीं है।
कितनी दूर तक जाते हैं लोग मछली पकड़ने के लिए?
जो सलाया से बोट होता है, इसमें ऐसा होता है कि जो सलाया का बोट है ना, वो जखू भी चला जाता है, मतलब जखू से ऑपरेट होता है, कच्छ से।
अच्छा,
हाँ, तो कच्छ जा जाएगा वो उस साइड में जाएगा, कच्छ से भी, कच्छ से ओपन सी में जाएगा। जो सलाया में बोट रहेगा ये जामनगर से लेके ओखा तक जाएगा।
ऐसा कभी होता है कि समंदर में तूफान आ जाए, मौसम बिगड़ जाए, आपकी बोट भटक जाए, या कई बार होता है कि पाकिस्तान सीमा को क्रॉस कर जाए, ऐसा कुछ होता है आप लोगों के साथ?
एक्चुअली इसमें ऐसा होता है सर कि जो मांगरोल वेरावल का बोट है, उसमें क्या होता है, जो घर का कोई आदमी नहीं रहता है। मेरा मेरा बोट है तो उसमें घर में घर का बोट लाजम एक आदमी रहेगा, तो वो उसको ख्याल रहता है कि भाई अपना बोट है, इसके ऊपर पूरा ज़िंदगी निकालने का है मेरा, तो वो ऐसा रिस्क नहीं करता है। जो वेरावल पोरबंदर की बड़ी बड़ी पार्टियाँ रहती है, उसकी एक एक पार्टी की तीन तीन सौ बोट रहती है, तो उस लोगों को क्या धंधा चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, तो वो उस लाइन में जाता है, उसको पकड़ते हैं। सलाया की बोट अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि सलाया की बोट उस साइड में गई और पकड़ा गई। जो मांगरोल से जाती है, वेरावल से जाती है, ओखा से जाती है, पोरबंदर से, वो लोग पकड़ाते हैं। हम लोग भी न्यूज़ में ऐसे देखते हैं।
तो जैसे आप लोग मछलियाँ पकड़ते हैं तो किस किस्म की मछलियाँ ज़्यादा मिलती हैं आपको?
मछली तो सब किस्म की मिलती है, लेकिन ज़्यादातर हम लोग पापलेट पकड़ते हैं और प्राउंस पकड़ते हैं।
पापलेट, प्रॉन्स, पाम्फ्लेट बोलते हैं, और वो वो जो चिपटी सी होती है,
जी, पापलेट, हाँ पापलेट चिपटी सी जो होती है वो पापलेट।
कितने रुपए किलो बिकती है वो?
उसमें ग्रेडिंग होता है, मान लो कि एक नंग अगर 500 ग्राम का हुआ तो उसका रेट है ना 1200 किलो हो जाएगा, एक पर किलो 1200 रुपये पर, पर किलो।
बारह सौ रुपये किलो।
और वही पीस अगर 50 ग्राम का हो गया तो उसका 310 रुपया हो गया पर केजी। वही पीस अगर 100 ग्राम का एक पीस हो गया तो उसका 570 हो गया पर केजी। ऐसा जितना बड़ा बड़ा, हाँ जी, और महंगा हो जाएगा।
तो जैसे बारह सौ रुपये किलो आप बेचते हो तो मार्केट में जाके तो और महंगा होता है। और सबसे महंगी मछली कौन सी होती है?
सबसे महंगी मछली गोल होती है, गोल वो बड़ी होती है, 30 से 35 किलो तक की होती है।
घोल। कैसी होती है वो?
अगर मान लो 4 किलो की हो गई तो उसको 500 रुपया पर केजी हो गया। वही मछली अगर 30 किलो की हो गई तो इसका इक्कीस हज़ार पर केजी हो गया
इक्कीस हजार रुपये किलो।
किलो। जी,
और अगर तीस किलो है तो तीन दूना पाँच, बहुत महंगी हो गई तब तो।
बहुत महंगी है। एक एक मच्छी 15 से 17 लाख तक एक मच्छी हो सकता है।
पंद्रह से सत्रह लाख।
लाख का
आप जरा दिखाइए, आपके पास है मछली वो?
जी। अभी उसकी फ़ोन में दिखाया ना आपको।
अच्छा, अब अभी मछली नहीं है आप यहाँ पे?
नहीं, ये मछली नहीं है
अच्छा, मछली अब अभी आप लोग शिप आई होगी तो ये जो जहाज आया होगा तो आप लेके चले गए होगे।
जी।
आप पे फोटो है क्या घोल मछली की?
नहीं, गोल मछली की।
तो जब वो मछली पकड़ लेते हो तो बड़ी खुशी होती होगी आप लोगों को तो।
हाँ, इसमें ऐसा होता है, मिल गई तो खुशी होती है, नहीं तो उसका जो इसका जो नेट होता है ना, वो एक नट नेट तीस तीस हज़ार का होता है, वो पूरा टूट जाता है, टूट जाता है क्योंकि वो ज़मीन पे जाता है, तो वो टूटता है तो बहुत नुकसान होता है उसका।
अच्छा, टूट जाता है।
कभी कभी उसके ऊपर ये जो है ये पापलेट है,
ये कौन सी मछली दिखा रहे हैं आप?
ये पापलेट है,
देखना जरा, ये है पॉम्फ्रेट बोलते हैं, पॉम्फ्रेट, पॉम्फ्रेट बोलते हैं आप लोग, बोलते हैं पापलेट।
पापलेट, पापलेट।
अच्छा, तो ये आप बता रहे थे 1200 किलो वाली है ये।
हाँ,
और वो जो ये ज़्यादातर आप आपके पास वही मछलियाँ हैं?
ज़्यादातर पापलेट फिशिंग करते हैं जी।
अच्छा, कैसे पता चलता है कि इस इलाके में कौन सी मछली मिलेगी?
ऐसा नहीं होता है, पहले तो हम लोग जाली फेंकेंगे, पापलेट के लिए अलग जाली रहता है, गोल के लिए अलग रहता है, सब मछली का अलग अलग जाली रहता है,
अच्छा, सब मछली का अलग अलग जाल होता है।
अलग अलग जाली रहता है।
घोल मछली अगर आप दिखा देते तो बड़ा हम भी दिलचस्प है कि इक्कीस हज़ार रुपये किलो कौन सी मछली मिलती है।
ये रही देखो, ये गोल मछली है,
ओके, ये गोल मछली है। अंतेश ये देखना कैमरे पे, ये भाई साहब नज़ीर भाई दिखा रहे हैं, ये मछली इक्कीस हज़ार रुपये किलो आती।
पर किलो हो जाएगी।
तो क्या खासियत है इस मछली में?
इसमें ना अंदर उस एक ये जो मच्छी है ना उसके अंदर मान लो अगर ये पंद्रह किलो का नर है, नर मतलब जेंट्स है,
अच्छा, नर और मादा भी होता है इसमें?
मरा मादा अलग होता है। अगर मादा रहेगा तो इसका इतना रेट नहीं मिलेगा, इसका कम मिलेगा।
अच्छा।
हाँ, मेन तो इसमें जो बॉडी है ना मच्छी का वो कोई काम का नहीं होता है।
अच्छा,
अगर वो वस्त जो इसमें चीज़ होता है वो मान लो बीस के जी का रहेगा ना तो आठ सौ ग्राम का एक पीस निकलेगा, इम्पोर्टेड वो है आठ सौ ग्राम वाला। अगर वो नहीं खाने में होता है, लेकिन फिर सौ रुपये के पर के जी हो जाएगा अगर वो निकाल दिया।
खाने में यूज नहीं होता ये? तब सौ रुपए किलो।
हाँ, वो अगर निकाल लिया ना,
क्या होता है वो, ये जो जैसे लाल लाल सा निकला हुआ मुझे?
नहीं नहीं ये नहीं है, इसके अंदर जो ये इधर से काटेंगे ना तो फिर उधर उसमें से निकालेंगे।
हाँ हाँ, क्या बोलते हैं उसको?
उसको हम लोग तो पोटा बोलते हैं, पोटा बोलते हैं।
पोटा। किस काम में आता
वो अभी तक किसी को मालूम नहीं किसी कोई बोलता है वो जो बॉडी को चीर के डॉक्टर जो बनाता है धागा उसमें यूज़ होता है, कोई बोलता है इसमें यूज़ होता है, लेकिन आज तक हमको भी मालूम नहीं किसमें यूज़ होता है।
है? हाँ।
तो वो बहुत महंगा होता है, उसको यूपी वाले ख़रीदते हैं, पंजाब वाले भी ख़रीदते हैं।
कौन खरीदता है उसको? यहाँ पे आप कहाँ लेके बेचते हो?
यहाँ पे तो पोरबंदर में बेचते हैं। नहीं नहीं ये नहीं, उसको अंदर वाइट वाला ये मच्छी पूरा लॉस भी हो जाएगा, सड़ भी जाएगा, पंद्रह दिन भी हो जाएगा बाहर, फिर भी उसमें वो वैसा ही निकलेगा, उसमें कुछ डैमेज नहीं होता है।
अच्छा, तो वो उसको पोटा बोलते हो आप लोग।
पोटा बोलते हैं।
और आप बता रहे हो कि उसको पोस्टमार्टम की, मतलब आपको ठीक ठीक जानकारी नहीं दिया।
आज ठीक से जानकारी नहीं है, लेकिन ऐसा समझते हैं कि भाई जो डॉक्टर अंदर की बॉडी में जो प्रो सींचता है, कोई बॉडी चीर के सींचता है तो उसको फिर निकालना नहीं पड़ता है, फिर वो, वो कुछ टाइम के बाद वो नाबूद हो जाता है, गल जाता है मतलब।
हम्म। और डॉक्टर और दवाइयों ववाइयों के भी काम आता है क्या वो?
हाँ, दवाई वगैरह जी।
तभी इतने महंगा है। दिलचस्प है कि इक्कीस हज़ार रुपये किलो भी कोई मछली मिलती है, लेकिन उसको पकड़ने का बड़ा, तो आप लोग के जैसे ये पूरा बंदरगाह है, इसकी निगरानी कौन रखता है?
इसकी निगरानी मान लो मेरा बोट अभी इधर है तो मैं करता हूँ, दूसरे का भी बोट आ जाएगा तो सब आदमी इधर ज़्यादातर आदमी काम पे चालू ही रहते हैं,
कुछ कोई गलत सामान लेकर चला है तो फिर कैसे करते हैं?
फिर तो पुलिस का काम होता है। हाँ बरी सर उनके जीजू के बाहर का।
कैसे मतलब जैसे मान लीजिए कि ये शिप वाले शिप भी है ना, बड़े वाले शिप भी है, इससे कुछ
तो हम्म, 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 उसके उसके आदमी उस पे आदमी रहते हैं, उस पे दो तीन आदमी रहते हैं। जो ये बोट रहेगी तो उस पर भी आदमी रात को सोने के लिए आते हैं।
तो कस्टम कस्टम वाले यहाँ पे ऑफिस हैं क्या?
सबकी बोट का कस्टम नहीं, इसमें फिशरीज लगती है। कस्टम का भी है, जो कार्गो बोट है वो कस्टम ऐसे हैंडल करती है, जो बोट है जो फिशिंग बोट होती है उसको फिशरीज हैंडल करती है, फिशरीज डिपार्टमेंट होता है,
फिशरी से। तो अगर कुछ गड़बड़, कुछ इलीगल सामान आया तो वो लोग पकड़ते हैं।
वो लोग पकड़ते हैं। उसका मरीन पुलिस भी रहता है।
कभी ऐसा हुआ है?
हाँ, बहुत बार हुआ है ऐसा।
कभी ऐसा हुआ? जैसे क्या क्या लाते हैं लोग?
ऐसे तो सलाया में डीजल का ऐसा बहुत चलता है, डीजल ले आते हैं तो डीजल के लिए पकड़ता है।
हाँ।
हम्म, और जो कोई सामान प्रोसीजर नहीं किया हुआ, बिल नहीं है और लेके आया दुबई से तो उसका भी होता है।
और अच्छा, दुबई के रास्ते जो है वो सोना, घड़ी, इस टाइप की चीज़ें।
जी, ऐसे इस टाइप की चीज़ें। और इसमें अपने को ज़्यादा नॉलेज नहीं होता क्योंकि अपना फिशिंग का काम रहता है।
हाँ, लेकिन आप लोग को पता तो, खबर तो लगी जाती होगी ना कि भाई साहब ये पकड़े गए हैं और ऐसा।
खबर लगती है, खबर लगती है। हम्म हम्म हम्म।
दिलचस्प है आप लोगों का काम, और तो काफ़ी रिस्क भी है, मेहनत भी है काफ़ी, और जब आप 10-15 दिन मेहनत करते हैं तो फिर आपको एक
जी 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 जी। कुछ मिलता है, हाँ। और मिलने के बाद मिलता तो समझ लो कभी जाना उल्टा माइनस में भी चल जा चलता है। ज़्यादातर अभी माइनस में बहुत चलता है, तीन चार साल से बहुत माइनस जा रहा है सीज़न।
अच्छा,
हम्म, मच्छी कम मिलता है और मिलता है तो रेट नहीं मिलता, डीजल का रेट दिन ब दिन ज़्यादा होता जा रहा है।
तो मच्छी का रेट भी तो बढ़ा होगा।
नहीं, मच्छी का रेट बढ़ा है लेकिन जितना डीजल का बढ़ा है उतना नहीं बढ़ा। और क्या होता है कि अभी मान लो कि दस साल पहले मेरे गांव में तीन सौ बोट थी, अभी सात सौ हो गई। तो बोट बढ़ी तो मछली भी कम हो जाएगी, फिर ऐसे बढ़ जाएंगे सबके, तो जितने ऐसे बढ़ेंगे उतनी मच्छी कम हो जाएगी।
तो ये हम Gujarat के Dwarka में थे और सलाया एक एक गांव कह लीजिए या बहुत बड़ी सी नगर पालिका है ये, और वहाँ पे एक बंदरगाह जो मछली पकड़ने वाला काम जहाँ पे होता है वहाँ पे हमारा है। और हमें लगा कि ये बड़ी दिलचस्प जगह है जहाँ आते ही जो है मछली की जो बहुत लोगों को बदबू लगती है, बहुत लोगों को महक लगती है, वो आने लग जाती है। मुझे हल्का ज़ुकाम है फिर भी मैं उस गंध को समझ पा रहा हूँ। तो मैं लगा कि इस ये सारा काम कैसे होता है इसको समझना चाहिए, आपको बताना चाहिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा Lallantop का कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरा नाम है अभिनव, मेरे साथ कैमरे के पीछे अमितेश हैं जो कि बहुत देर से परेशान है, कैमरा उठाए उठाए कह रहे हैं भाई बस करो।